हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज हम आपके साथ जो डिस्कस करने जा रहे हैं वो मुख्यमंत्री से संबंधित या मुख्यमंत्री से जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं उनको डिस्कस करेंगे। तो वीडियो में लास्ट तक आप लोग बने रहें जिससे कि आपके जितने भी एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं वो क्लियर हो सके। और आगे बढ़ने से पहले बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक कर दें, अपने फ्रेंड्स को शेयर कर दें और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये एक ब्यूटीफुल सा वीडियो। तो सबसे पहले हम बात करेंगे राज्यों राज्यों के मुख्यमंत्री, ठीक है। ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप लोग बिल्कुल भी मान के चलिए ये हंड्रेड परसेंट किसी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है क्योंकि ये इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट ही क्वेश्चन है। राज्यों के मुख्यमंत्री जो होते हैं वो क्या होते हैं? नियुक्त होते हैं, निर्वाचित होते हैं या मनोनीत होते हैं, ठीक। तो याद रखेंगे राज्यों के मुख्यमंत्री जो होते हैं वो हमेशा नियुक्त होते हैं और भारत का जो पीएम होता है, प्रधानमंत्री जो होते हैं वो भी हमेशा नियुक्त किए जाते हैं, ठीक है, चुने नहीं जाते हैं, नियुक्त किए जाते हैं, ठीक है। जबकि हमारे जो प्रेसिडेंट होते हैं, प्रेसिडेंट जिनको हम राष्ट्रपति कहते हैं, जो राष्ट्रपति होते हैं वो चुने जाते हैं, ठीक है। लेकिन क्या है, मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री हमेशा नियुक्त किए जाते हैं, ठीक, इनको कभी चुना नहीं जाता, याद रखिएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो मुख्यमंत्री की जो नियुक्ति है दोस्तों वो की जाती है राज्यपाल द्वारा। राज्य का राज्यपाल क्या करता है? मुख्यमंत्री की नियुक्ति करता है। और अगर हम पूछें आपसे कि भाई ये बताओ कि हमारे पीएम मोदी की नियुक्ति किसने की, तो याद रखेंगे ये भारत के राष्ट्रपति ने की थी। किसने? राष्ट्रपति ने की थी, ठीक है। अब आप सोच रहे होंगे कि इनको तो हम वोट डालते हैं तो हम इनको चुनते हैं। जी नहीं, वो एक चेहरा होते हैं कि जीत जाएंगे तो हम इनको मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री बनाएंगे, ठीक है। लेकिन मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री को हम नहीं चुनते, हम एक प्रतिनिधि चुनते हैं और उसमें से नियुक्त कौन किसको किया जाता है, नियुक्त कौन करता है, वो हमारा राष्ट्रपति करता है प्रधानमंत्री की नियुक्ति, और मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल करता है हर एक राज्य का, ठीक है। बात यहाँ तक क्लियर हो गई। तो एक बार फिर से आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट बस इतनी है कि वीडियो को लाइक ज़रूर करें और इसको अपने दोस्तों तक भी शेयर करें। सभी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हैं, वीडियो को लास्ट तक देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री की नियुक्ति संविधान के किस अनुच्छेद के तहत की जाती है? ठीक है, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत की जाती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो अनुच्छेद एक के तहत नियुक्ति की जाती है किसकी? मुख्यमंत्री की। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेंगे। अगला क्वेश्चन है, सामान्यतः राज्यों के मुख्यमंत्री क्या होते हैं? विधानसभा के सदस्य होते हैं, विधान परिषद के सदस्य होते हैं, विधानसभा में बहुमत दल का नेता होता है, विधान परिषद में बहुमत दल का नेता होता है। तो याद रखेंगे जो हमारे सदस्य होते हैं, ठीक है, यानी कि जो हमारे राज्यों के मुख्यमंत्री होते हैं वो क्या या तो विधानसभा के सदस्य हों या फिर विधान परिषद के सदस्य हों, ठीक, कम से कम। और जो बहुमत में होता है दल, ठीक है, जो भी पार्टी बहुमत में होती है उसका नेता बनता है। तो विधान परिषद का सदस्य होगा तब भी चलेगा, विधान सभा का, ठीक है, सदस्य होगा तब भी चलेगा। क्योंकि हर एक जगह पर, मतलब हर एक राज्य में विधान परिषद नहीं है। आपको पता है कि कितने जगहों पर विधान परिषद हैं, ठीक है, इस पर भी वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिलेगा, इसलिए हमारे चैनल पर विजिट जरूर करें, देखें, और वहाँ पर आपको हर एक चीज़ के लिए बहुत ही अच्छे कंटेंट प्रोवाइड कराए गए हैं। तो विधान परिषद हर एक राज्य में नहीं है, केवल छः राज्यों में ही है, ठीक है। जैसे हमारा उत्तर प्रदेश हो गया, कर्नाटक हो गया, ठीक, आंध्र प्रदेश हो गया, ठीक है, इन राज्यों में है, ठीक। तो विधान परिषद जब है ही नहीं सब राज्यों में, तो विधान परिषद के लिए तो बात ही छोड़ दीजिए, ठीक। विधानसभा का बहुमत दल का नेता होता है सामान्यतः, ठीक है। सामान्यतः पूछ रहे हैं ना, इसलिए सामान्यतः कहा विधानसभा के बहुमत दल का नेता होता है। वो वैसे किसी भी दल, किसी भी सभा में हो सकता है, चाहे वो विधान परिषद में हो चाहे विधानसभा में हो, किसी का भी हो सकता है। लेकिन सामान्यतः क्या होता है, सब जगह विधान परिषद नहीं है, लेकिन विधानसभा हर एक राज्य में होती है। बात यहाँ तक समझ गए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का देखेंगे, राज्य के शासन का वास्तविक अध्यक्ष कौन होता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राज्य के जो शासन का वास्तविक अध्यक्ष कौन होता है? वो होता है मुख्यमंत्री। राज्य का जो शासन चलता है उसको वास्तविक रूप से कौन देखता है? उसको मुख्यमंत्री देखता है, और मुख्यमंत्री देखकर इसकी रिपोर्ट किसे देता है? राज्यपाल को देता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, राज्य मंत्रिपरिषद का निर्माता, संहारक तथा प्राणदाता कौन होता है? जो मंत्री परिषद होते हैं उनको, उनका निर्माण करने वाला, ठीक है, या उसको ख़त्म करने वाला, या उसको चलाने वाला कौन होता है, ठीक है। तो जो मंत्री परिषद होता है, ठीक, उसकी मेन नींव जो होती है मुख्यमंत्री में होती है, ठीक, वही इनकी बैठक कराता है राज्य के मंत्री परिषद की।
ठीक, वही इनका निर्माण करता है, ठीक, और वही क्या करेगा कि इसको ख़त्म भी कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अगला क्वेश्चन है, राज्य के मंत्रिपरिषद रूपी जहाज के निर्देशन चक्र का चालक कौन होता है? ठीक है, जो मंत्री परिषद जहाज होता है, मतलब यहाँ पर जो पूरा मंत्री परिषद है उसको एक जहाज के रूप में क्या किया गया है, माना गया है। तो इसको कौन चलाता है? तो इसको चलाता है, अभी अभी हमने ऊपर डिस्कस किया था, मुख्यमंत्री चलाता है। ठीक है, इसका चालक कौन? मुख्यमंत्री होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, राज्यपाल तथा मंत्रिपरिषद के बीच की कड़ी कौन होता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। तो राज्यपाल और मंत्रिपरिषद को जो जोड़ने वाली कड़ी होती है मुख्यमंत्री होता है। ऐसा क्यों भाई? मुख्यमंत्री जो मंत्रिपरिषद होगा इसके डायरेक्ट संपर्क में राज्यपाल नहीं रहते। ठीक है, राज्यपाल को कोई भी रिपोर्ट होती है, कोई भी बैठक होगी मंत्रिपरिषद की, उसमें जो निर्णय लिया जाएगा वो किसे, वो कौन लेगा? मुख्यमंत्री लेगा, इन सभी मंत्रियों की मंत्रणा से। और जो निर्णय होता है उसकी जानकारी किसको देंगे? राज्यपाल को देंगे। ठीक है, तो मंत्री और राज्यपाल जो कुछ कहेंगे उसकी जानकारी भी मुख्यमंत्री क्या करेंगे, लाकर यहाँ पर मंत्रिपरिषद को देंगे। ठीक, तो इन दोनों को जोड़ने का जो काम करता है मंत्रिपरिषद और राज्यपाल को, वो कौन जोड़ता है? मुख्यमंत्री जोड़ते हैं। ठीक है, जैसे हमारे राज्य के मुख्यमंत्री कौन है? योगी आदित्यनाथ। ठीक है, और हमारे यहाँ की जो राज्यपाल हैं वो आनंदीबेन पटेल हैं। तो आनंदीबेन पटेल, ठीक, और बाकी जो मंत्रिमंडल सदस्य हैं, इन दोनों के बीच की जो बातचीत है, इन दोनों के बीच जो संदेश वाहक का काम करेंगे वो कौन करेंगे? वो हमारे योगी जी करेंगे। ठीक है, वो हमारे योगी जी करेंगे। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, किसी राज्य के मंत्रिपरिषद की बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? फिर देखिए क्वेश्चन आ गया कि राज्य के मंत्रिपरिषद की बैठक जो होगी उसकी अध्यक्षता कौन करेगा? अभी हमने तीन चार बार आपको इस चीज़ को बताया कि कौन करेगा, मुख्यमंत्री करेगा। ठीक है, मंत्रिपरिषद की बैठक है, ठीक है, याद रखेंगे ना कि वो विधानसभा की बैठक है, विधानसभा की बैठक को विधानसभा अध्यक्ष करेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विकास परिषद की बैठक के बैठक में राज्य का प्रतिनिधित्व कौन करता है? ठीक है, तो इसमें मुख्यमंत्री जो है विकास परिषद के बैठक जो होगी उसका प्रतिनिधित्व करेंगे। ठीक, क्योंकि विकास कार्यों के बारे में जायजा कौन लेगा? मुख्यमंत्री। ठीक, और फिर इसको कहाँ बताएंगे जाके? राज्यपाल को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, राज्य का मुख्यमंत्री किसके प्रति उत्तरदायी होता है? ठीक, किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। विधानसभा में कोई भी व्यक्ति क्या करेगा, मुख्यमंत्री से पूछ लेगा उसके द्वारा किए गए किसी भी कार्य को, ठीक, या उसके द्वारा लाए गए किसी भी कानून के लिए क्वेश्चन पूछ सकता है जो विपक्ष का नेता होता है या विपक्षी पार्टी में जो होते हैं, तो वहाँ पर उसे उत्तर देना होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य का जो मुख्यमंत्री होता है, ठीक, राज्य विधानसभा द्वारा चुना जाता है, ठीक, मंत्रिपरिषद के सदस्यों द्वारा नियुक्त किया जाता है। ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि मंत्रिपरिषद तब बनती है जब पहले मुख्यमंत्री बनता है। मंत्रिपरिषद की शक्ति को निर्धारित करता है, जी नहीं, ठीक, ये भी गलत है। मंत्रिपरिषद का वेतन निर्धारित करता है, ये भी गलत है, ठीक। तो राज्य की विधानसभा जो होती है उसके द्वारा ही चुना जाता है, ठीक है, मतलब राज्य की विधानसभा से ही कोई सिलेक्ट किया जाता है, ठीक है, से ही लेकर आया जाता है, ठीक है। बात समझ में आई कि नहीं आई? इसमें कह रहा है कि राज्य की विधानसभा होती है, ठीक, इसमें जो फर्स्ट वाला है वही हमारा आंसर होगा, फर्स्ट, केवल फर्स्ट वाला सही है, ठीक। राज्य की जो विधानसभा है उसी में से एक व्यक्ति को चुनकर नियुक्त किया जाता है, ठीक है। जैसा कि हमने बताया कि विधान परिषद का सदस्य भी हो सकता है, ठीक है, लेकिन हर जगह विधान परिषद नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मुख्यमंत्री के कार्यों को परिभाषित किया गया है? ठीक है, मुख्यमंत्री के कार्यों को किस अनुच्छेद में परिभाषित किया गया? तो वो किया गया एक सौ सड़सठ के अंदर। एक सौ तिरसठ के अंदर मुख्यमंत्री की नियुक्ति बताई गई है, ठीक है, मुख्यमंत्री की नियुक्ति बताई गई है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे राज्यों में विधानमंडल का भाग नहीं माना जाता? ठीक है, इनमें से कौन सी चीज़ विधानमंडल का भाग नहीं होती? ठीक है, तो ये जो हमारा मुख्यमंत्री है ये विधानमंडल का भाग नहीं होती है। विधानमंडल के तीन पार्ट होते हैं, ठीक है, जैसे संसद के तीन पार्ट होते हैं वैसे विधानमंडल के तीन पार्ट होते हैं, ठीक। एक होता है राज्यपाल, राज्यपाल, ठीक, दूसरा होता है विधान पर सभा, विधान सभा, ठीक, और तीसरा होता है विधान परिषद, ठीक है, परिषद। तो ये तीन भा, भाग होते हैं। मुख्यमंत्री इन दोनों में से कहीं से एक चुनकर आता है, ठीक है, सदस्य होता है इनका, लेकिन भाग नहीं होता है। बात समझ आई कि नहीं आई? जिस तरह से संसद के तीन भाग होते हैं, राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा, सेम ऐसे ही इसके भी तीन भाग होते हैं। बात क्लियर समझ में आई कि नहीं? ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? ठीक है, तो मध्य प्रदेश के जो मुख्य प्रथम मुख्यमंत्री थे वो कौन थे? रविशंकर शुक्ल थे। ठीक है, रविशंकर शुक्ल थे। कमेंट बॉक्स में आप एक बार छाप दीजिए कि यूपी के फर्स्ट सीएम कौन थे। ठीक है, यूपी के फर्स्ट सीएम कौन थे? ठीक है, यूपी के फर्स्ट सीएम कौन थे? ठीक, तो याद रखेंगे यूपी के जो फर्स्ट सीएम थे वो सी राजगोपालाचारी। ठीक है, सी राजगोपालाचारी थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, 16 अप्रैल 2019 तक प्राप्त जानकारी के अनुसार भारत में किसी राज्य के मुख्यमंत्री पद पर सर्वाधिक समय तक रहने वाले व्यक्ति का नाम क्या है? ठीक है, तो ये है पंचम चामलिंग, पवन चामलिंग, सॉरी पवन चामलिंग। ठीक है, और ये कहाँ के हैं? ये भैया सिक्किम के हैं। ठीक है, कहाँ के हैं? ये सिक्किम के हैं। ठीक, तो सिक्किम के जो कौन है, सिक्किम के सीएम जो हैं वो सबसे ज़्यादा समय तक सीएम रहने का रिकॉर्ड अभी इनके नाम है। ठीक है, सिक्किम के जो पी सीएम हैं इनके पास सबसे ज़्यादा लंबे समय तक सीएम रहने का रिकॉर्ड इन्हीं के नाम है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? ठीक है, बिहार के मुख्य प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री जो थे वो डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह थे। डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री थे। निम्नलिखित में से कौन केरल के पहले मुख्यमंत्री थे? जी हाँ, पहले केरल के जो मुख्यमंत्री हुए थे वो हुए थे ई एम एस नब्बूदरीपाद। ठीक है, सबसे पहले कौन थे? ई एम एस नब्बूदरीपाद। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भारत के किस राज्य में सर्वप्रथम कोई महिला मुख्यमंत्री बनी थी? ठीक है, तो किस राज्य में बनी थी? तो ये है हमारा महान उत्तर प्रदेश। ठीक है, हमारा फेवरेट यूपी ही एक ऐसा राज्य है जिसने सबसे पहले अपने यहाँ एक महिला को सीएम बनाया था, मुख्यमंत्री बनाया था। ठीक, और वो कौन थी? सुचेता कृपलानी थी। कौन थी? सुचेता कृपलानी थी। जो सुचेता कृपलानी थी वो भारत में यानी कि पहली महिला महिला मुख्यमंत्री थी। उत्तर प्रदेश की दूसरी महिला मुख्यमंत्री अगर पूछी जाए तो वो मायावती थी। ठीक है, मायावती जी जो थी वो दूसरी महिला मुख्यमंत्री के रूप में चुनी गई। और उत्तर प्रदेश ही एक ऐसा राज्य था जिसमें सबसे पहले एक महिला गवर्नर बने थी और वो थी सरोजनी नायडू। इसको भी आप याद रखेंगे, सरोजनी नायडू थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, स्वतंत्रता सेनानी सुचेता कृपलानी किस राज्य की पहली महिला मुख्यमंत्री बनी? तो यहाँ पर देख रहे होंगे आप, उत्तर प्रदेश मिल रहा है स्वर्णिम अक्षरों में। तो ये हमारे यूपी यूपी को ही ये सौभाग्य प्राप्त हुआ कि एक महिला को, ठीक, एक महिला को हमने सबसे पहले मुख्यमंत्री नियुक्त किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, किसी भारतीय राज्य की प्रथम महिला मुख्यमंत्री बनी? ठीक है, मतलब इनमें से कौन सी ऐसी हैं जो किसी भी भारतीय राज्य की पहली महिला मुख्यमंत्री बनी? तो यहाँ पर एक स्वर्णिम अक्षरों में नाम आपको दिखाई दे रहा है, सुचेता कृपलानी जो थी वो एक ऐसी महिला थी, ठीक, जो एक भारतीय राज्य की सीएम बनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उड़ीसा की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? ठीक है, तो ये थी नंदिनी सत्यपथी। ठीक है, नंदिनी सत्यपथी जो थी वो उड़ीसा की सबसे पहली मुख्यमंत्री थी। तो भाइयों एक बार और आप कमेंट करके हमें बताइए कि अभी उड़ीसा की पर प्रेजेंट टाइम पर उड़ीसा के सीएम कौन है? ठीक है, प्रेजेंट टाइम पर उड़ीसा के सीएम कौन है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भारत के किसी राज्य में मुख्यमंत्री पद पर नियुक्त होने वाली प्रथम दलित महिला कौन है? ठीक है, तो भाई ये भी हमारे सौभाग्य हमारे किसको यूपी को प्राप्त हुआ है कि सुश्री मायावती जी जो हैं वो एक दलित समाज से आती हैं, ठीक, और यही हमारे यहाँ सीएम भी रह चुकी हैं, ठीक, ये हमारे यहाँ मुख्यमंत्री भी रह चुकी हैं और ये सेकेंड महिला भी हैं, दूसरी महिला भी हैं जो मुख्यमंत्री बनी थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भारत के किस राज्य में महिला मुख्यमंत्री कभी नहीं बनी? तो मेरे दोस्त देख रहे हैं ये जो यहाँ पर महाराष्ट्र लिखा है, महाराष्ट्र एक ऐसा राज्य है जहाँ पर कोई भी महिला अभी तक मुख्यमंत्री नहीं बनी है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे। ठीक, तो एक बार फिर से दोस्तों बस छोटी सी रिक्वेस्ट ये है कि वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। वीडियो आप लोग देखते हैं बहुत अच्छी बात है, और वीडियो को देखने के लिए thanks a lot and हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर और लाइक भी कीजिए, जिससे कि हमें बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है और हम इसी तरह से इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस भी आपके लिए लाते रहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यों में मुख्यमंत्री सहित मंत्रिपरिषद में मंत्रियों की न्यूनतम संख्या क्या हो सकती है? तो मंत्रियों की न्यूनतम जो संख्या हो सकती है वो हो सकती है बारह। ठीक है, वो कितनी हो सकती है? बारह हो सकती है। ठीक है, वो कितनी हो सकती है? बारह हो सकती है। मुख्यमंत्री सहित बारह से ज़्यादा मंत्री नियुक्त नहीं किए जा सकते, ठीक है, मंत्री नियुक्त नहीं किए जा सकते। जी हाँ दोस्तों, ठीक। सीएम से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं। वीडियो आपको हमारे कैसे लग रहे हैं इसका व्यू आप हमें अपना ज़रूर दें। बाकी वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें।